ASIAN GAMES में मेडल्स की बरसात हो रही है और ये मेडल्स ज़्यादातर आ रहे हैं अब एथलेटिक्स से। और आज मेरे साथ हैं Tajinderpal Singh Toor. इनका 2018 जकार्ता में भी गोल्ड मेडल था और अब ये उन्होंने अपने मेडल को डिफेंड किया है। तजिंदर भाई, सबसे पहली बात तो ये कि क्या आपको प्रेशर था कि मुझे अपना गोल्ड जो है उसको डिफेंड करना है?
जी बिल्कुल, ये मुझे प्रेशर था। जैसे मैं लास्ट कंपटीशन जो एटीएफ हुआ था उसमें मेरे ग्रोइंग इंजरी आई थी ग्रेड थ्री, उसकी वजह से मैं पिछले दो महीने से थ्रो नहीं कर पाया। तो जो ये अभी एशियन गेम आया तो इधर मेरी पहली दो थ्रो फाउल हो गई। मैं मतलब मेरे मेरे ऊपर प्रेशर आ गया अभी तीसरी थ्रो मुझे भाई राइट करनी पड़ेगी और बेस्ट एट में आना पड़ेगा। तो फिर लास्ट थ्रो में मेरा गोल्ड वाली थ्रो, थ्रो निकली ट्वेंटी थर्टी सिक्स।
2018 से और 2023 तक का जो सफ़र था आपके लिए, आपने बड़े सारे अप्स एंड डाउन्स देखे हैं, उसमें बड़ी सारी चीज़ें आई हैं। एज एन एथलीट आपने उसको कैसे ओवरकम किया और वापस एक मजबूत खिलाड़ी के तौर पर आप उभरे?
जैसे देखो उसमें आपकी फैमिली बहुत सपोर्ट करती है, मतलब आपको नेगेटिव नहीं होने देती, आपका कोच कोच की बहुत सपोर्ट रहती है। जैसे मेरे अभी इंजरी आई थी, मुझे लगता था एक टाइम लग रहा था भी मैं एशियन गेम पार्टिसिपेट नहीं कर पाऊँगा, तो मतलब सब अच्छा हुआ, मैं आज देश के लिए गोल्ड मेडल जीता है।
अगर हम पिछले सिर्फ दो साल की बात करें, अब आपने जैसे अभी जिक्र भी किया कि आपको चोट लग गई थी और एक वक्त वो भी आता कि शायद आप ये भी सोच रहे थे कि मैं अगला टूर्नामेंट खेल पाऊंगा या नहीं खेल पाऊंगा। ऐसे में खिलाड़ी को कितना दिमागी तौर पे मजबूत होना ज़रूरी होता है कि वो भरोसा रखे कि वो वापसी कर सकता है?
ये सारी गेम माइंड की होती है जी, आपको माइंड से बहुत स्ट्रांग रहना पड़ता है। अगर आप माइंड से ही वीक हो तो फिर आप कुछ नहीं कर पाते, मतलब मतलब सारी गेम ही ये माइंड की है जी। हाँ जी।
एक चीज़ जो आपको लगता है कि इंडियन एथलेटिक्स में जो है वो बदलाव की जो बयार चली है, वो उसका मेन रीज़न आपको लगता है कि नीरज है? 2018 में उन्होंने भी यहीं पर गोल्ड मेडल हासिल किया था, वो उनका पहला ASIAN GAMES था, आप भी थे वहाँ पर। वहाँ से यहाँ तक का जो सफ़र है इंडियन एथलेटिक्स का, उसको आप कैसे देखते हैं?
जी बिल्कुल, जैसे नीरज का टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल आया और हमारे जंपर्स देख लो अभी कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, एट्टी फोर्टी, एट्टी फोर्टी वन मतलब, और जेवलिन के किशोर कुमार जैना, मन्नू डीपी, मतलब कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। एक नीरज हम सब के लिए एक रोल मॉडल की तरह वो काम कर बन गए।
तूर भाई, आखिरी कुछ सवाल। ज्योति जब अपनी आज हर्डल में उतरी थी तो चाइना के खिलाड़ी ने फॉल स्टार्ट किया था, उस चीज़ का हमने प्रोटेस्ट किया, चाइना के खिलाड़ी को डिस्क्वालीफाई किया गया, ज्योति का मेडल अपग्रेड हुआ।
आप इस पूरे मामले को कैसे देखते हैं बतौर खिलाड़ी के तौर?
नहीं, बिल्कुल वो तो एक बहुत गलत बात है। वो शरेआम दिख रहा है अभी चाइना की लड़की ने फाउल मारा स्टार्ट, मतलब बहुत बड़ा फाउल था। पहली बात तो उसे भागने नहीं देना चाहिए था। फिर वो अभी पता चला है अभी वो सिल्वर मेडल आया था लड़की का, उसे उसे ब्रॉन्ज कर दिया। मतलब वो गलत बात है, ऐसे नहीं करना चाहिए। जो रूल सबके लिए एक होने चाहिए।
सही बात है। गवर्नमेंट की की help, sports authority of India की हेल्प, एएफआई की हेल्प आपके चोट से उबरने में, वापस आगे आने में कितनी सहायक हुई?
जी बिल्कुल, हमारी athletic federation of India, SAI, ये हमें बहुत हेल्प करती है हमें बाहर ट्रेनिंग करने में। जैसे टॉप्स हो गया, टॉप्स हमें पर मंथ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ देता है। जैसे शूज़ लेने हैं, सप्लीमेंट लेने हैं, वो उससे हमें बहुत हेल्प मिलती है।